ये मेरे कॉस्मस के पौधे हैं जो मैंने सीड से ग्रो किया था। अब इसमें बहुत ज़्यादा अच्छी फ्लावरिंग हो रही है हर पौधों में। आप चाहे तो आप भी ऑनलाइन से सीड्स मंगा के लगा सकते हैं। मैंने और दो तीन तरह के सीड्स लगाए हैं। और ये है वो सीड्स सनफ्लावर, कॉस्मस, जीनिया और ग्लैडिया। तो कॉस्मस का तो आपने देख लिया, उसमें ग्रोथ अच्छे से हो गई है। और ये है कुछ पौधे जो मैंने, मुझे मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है फ्रेंड, मैंने अभी तक सीड से कभी सनफ्लावर के प्लांट्स को ग्रो नहीं किया है, ना ही ग्लाडिया के, ना ही जीनिया के। मैंने पहली बार लगाया है। तो ये कौन से सीड है, मैंने लिखे भी नहीं थे सीड ग्रो करने के टाइम पे, उनका नाम भी नहीं लिखा था, तो मुझे नहीं मालूम ये कौन सा पौधा है। मुझे तो लगता है कि ये सनफ्लावर के पौधे हैं और मैंने अलग करके इनको लगा दिया है। और इसमें ये कुछ पौधे हैं जो आ, मैं इसे आज डिवाइड करके लगाने वाली हूँ। आप देख सकते हैं इसमें करीब चार पांच पौधे हैं और मैं इसे कुछ अलग तरीके से लगाने वाली हूँ। मैंने एक ये पॉट में मिट्टी रेडी करके रखा है, इसमें मैं सिर्फ एक पौधा लगाऊंगी इसका, इसमें से निकाल के। और ये जो आप देख रहे हैं पॉट में, इसमें किचन वेस्ट, फ्रूट के छिलके जितने भी है सब कुछ मैंने डाल के रखा है और बीच में थोड़ी थोड़ी सी मिट्टी भी डाल के रखी है। और बाकी के सारे पौधे मैंने इसके ऊपर मैं लगाऊंगी। और इस पॉट में एकदम से भरा हुआ था मिट्टी, मैंने उसको निकाल दिया है। मैंने इस मिट्टी को बनाया था फोर्टी परसेंट मिट्टी, thirty percent vermi compost, thirty percent cocopeat और जो फंगिसाइड पाउडर होता है ट्राइकोडर्मा, मैंने उसका इस्तेमाल किया था। आपके पास अगर नहीं है तो आप नीम खली का इस्तेमाल करें। और ये पौधा है, मैं इस स्केल के मदद लेके इसके साइड से मैं इसे निकालूंगी सारे पौधों को। इस तरीके से इसके साइड में किसी चीज़ की सहायता लेके आप इसे निकाल लें सारों, इस सारे पौधे को। और ऐसा करें, आप देख सकते हैं एकदम से निकल गया है। अब मैं इसमें से एक पौधा सिर्फ ऐसा निकालूंगी। निकालने के बाद अब मैं इस, इसके ऊपर मिट्टी डालूंगी। इसमें मैं इसलिए मिट्टी में लगा रही हूँ कि मैं देखना चाहती हूँ कि मिट्टी में पौधा जल्दी ग्रो होता है कंपोस्ट के साथ, जो हम गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट डाल के लगाते हैं, या फिर किचन वेस्ट में पौधे अच्छे से ग्रो करते हैं, मुझे वो देखना है। तो मैं इसे मैंने लगा दिया है, आप देख सकते हैं एक पौधा मैंने लगा दिया है यहाँ पे। अब मैं इसे ठीक कर लूँगी। ठीक करने के बाद इसमें वाटरिंग भी कर दूँगी। और यहाँ पे ये छः पौधे बचे हैं, तो इस छः पौधों को मैं यहाँ पे लगाऊंगी इस किचन वेस्ट में। कुछ भी नहीं करना है फ्रेंड, मैं पहले से इसमें तो किचन वेस्ट डाल डाल के रख रही थी। अब सिर्फ एक एक पौधा ऐसा लूँगी, यहाँ पे ऐसा रखती जाऊँगी। और मुझे इंशाल्लाह यकीन है कि बहुत अच्छे से इसकी ग्रोथ होगी। और इसमें मैंने इसके लिए भी मिट्टी तैयार करके रखा है यहाँ पे, लेकिन जो मेरी दूसरे पुराने पॉट्स की जो भी मिट्टी थी मैंने उसका इस्तेमाल किया है। उसमें मैंने सिर्फ कोकोपीट का इस्तेमाल नहीं किया है, थोड़ी सी मैंने उसमें काउ डंग कंपोस्ट दो मुट्ठी सिर्फ डाला है और थोड़ी सी फंगिसाइड पाउडर डाला है। बाकी मिट्टी है और थोड़ी सी बालू है, लेकिन मैंने इसमें कोई भी कोकोपीट का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि किचन वेस्ट जो होता है इसमें बहुत सारा मॉइस्चर पहले से ही रहता है, तो हम इसमें अगर कोकोपीट का इस्तेमाल करेंगे तो कहीं ना कहीं हमारा बहुत ज़्यादा अगर बारिश भी हो जाती है तो पौधे ख़राब हो सकते हैं, तो इसलिए इसमें कोकोपीट का इस्तेमाल नहीं करना है। और ये धीरे धीरे अंदर से किचन वेस्ट कंपोस्ट भी होता रहेगा और हमारे पौधे भी अच्छे से इंशाल्लाह ग्रोथ में आते रहेंगे। तो इस तरीके से मैं एक एक पौधे को निकालती गई और मैंने यहाँ पे सब अलग अलग लगा दिया है। और इसके बाद मैं एक ये जितनी भी मिट्टी है उसे ऊपर से डाल दूँगी उस मिट्टी को। एक हाथ से कैमरे को पकड़ना और दूसरे हाथ से पौधे को लगाना थोड़ी मुश्किल हो रही है। और मैंने इसके ऊपर मिट्टी डाल दिया है और इस तरीके से डालने के बाद ऐसे सीधे करके पूरी मिट्टी को चारों तरफ से फैला ले। तो इसमें जब भी वाटरिंग करेंगे आप इतना ध्यान रखें, सिर्फ इतना ही पानी डालें कि ऊपर की जो मिट्टी आपने डाली है वो मिट्टी सिर्फ भीग जाए, क्योंकि नीचे अगर आप बहुत ज़्यादा पानी डालेंगे तो पानी एकदम किचन वेस्ट तक जाएगा नीचे तक, और बहुत ज़्यादा गीला होके किचन वेस्ट जो लिक्विड निकालता है वो लिक्विड नीचे से निकलना लगेगा। तो नीचे से उसे निकलने देना नहीं है क्योंकि उसी में बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स रहते हैं जो हमारे पौधों को बहुत अच्छी ग्रोथ देते हैं। तो इतना पानी डालें कि सिर्फ ऊपर की मिट्टी भीग जाए, यानी कि मॉइस्चर उसमें रहे हमेशा, तब हमारा पौधा भी ख़राब नहीं होगा और ओवर वाटरिंग भी नहीं होगी। और बारिश के टाइम पे लगा रहे हैं तो ज़रा ध्यान दे के लगाएं। और अगर आप ऐसा नहीं लगाना चाहते हैं तो सिर्फ किचन वेस्ट को अच्छी तरीके से ड्राई कर लें और जब किचन वेस्ट सूख जाता है तब उसका इस्तेमाल करके इस तरीके से पौधे को लगाएं, तब बहुत ज़्यादा आपको मिट्टी का भी इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा और बहुत अच्छे से इसमें खाद भी मिल जाएगा एकदम से फ्री का। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और इसके बाद मैं इसमें वाटरिंग करूँगी। आप देख सकते हैं फ़र्स्ट टाइम कर रही हूँ इसलिए थोड़ा ज़्यादा कर रही हूँ, और नेक्स्ट टाइम से मैं इसे सिर्फ हल्का हल्का ऊपर से ही पानी दूँगी, बस इतना ही। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़े थोड़े ये तरबूज के जो भी ये छिलके दिख रहे हैं, इसके ऊपर मैं थोड़ा सा और मिट्टी का ऐड करना आ, मुझे पड़ेगा, क्योंकि किचन वेस्ट में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो वो खाद का रूप ले ले। किचन वेस्ट के साथ मिट्टी को मिलाते हैं तभी वो खाद बनता है। तो इस तरीके से एकदम से मैंने ढक दिया जहाँ भी थोड़ा बहुत तरबूज के छिलके निकले थे। और जैसे जैसे ये पौधा ग्रो करेगा, ऊपर बढ़ेगा और नीचे किचन वेस्ट कंपोस्ट बनता रहेगा तो उसके बहुत सारे इसमें आपको फ़र्क दिखेगा, आपका प्लांट्स बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। लेकिन जो ऊपर की ओर आप क्या करेंगे, ये नीचे की ओर दबता जाएगा। जैसे जैसे कंपोस्ट होता जाएगा किचन वेस्ट वो नीचे जाता जाएगा। तो आप क्या करें, जो ऊपर जो भी मिट्टी बनाते हैं या।
अंडे की छिलके, केले के छिलके या फिर चाय की पत्ती, ये सब कुछ घर में इजीली फ्री से मिल जाता है। वो सब कुछ आप मिक्सर में या ग्राइंडर में पीस के इसमें ऊपर से ऐड कर सकते हैं तो पौधे की और अच्छी ग्रोथ होती है। और पौधों को अच्छे से ग्रो करने के लिए मेरा कहना है कि पहले हमें इसे कीड़े से बचाना है तो हमेशा इसे चेक करते रहें, कहीं इसमें कीड़े तो नहीं लगे हैं। अगर लगे रहते हैं तो आप इसमें नीम ऑयल का स्प्रे कर लें। अल्लाह हाफिज़, मिलती हूँ इंशाअल्लाह अपनी अगली वीडियो में।